Hello everyone, Surety Center में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का वीडियो होने वाला है क्वेश्चन आंसर एमसीक्यूज़ का वीडियो है, पर ये एमसीक्यूज़ किस चीज़ के हैं तो उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 का जो आपका पेपर हुआ था सामाजिक अध्ययन का, उससे रिलेटेड है आपके क्वेश्चन। तो जितने भी क्वेश्चन सामाजिक अध्ययन के द्वितीय प्रश्न पत्र के पूछे गए थे उसके आपके ये वाले पेपर, जो ये वाला वीडियो होगा उस पर बेस होगा। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है कि भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण चक्र द्वारा हुआ है। तो आपको पता है होगा कि प्रथम उद्देश्य, जो उन्होंने प्रथम उद्देश्य दिया था उसमें वो वाराणसी सारनाथ में उन्होंने प्रथम उद्देश्य दिया था। आप कभी सारनाथ घूमने गए होंगे तो वहाँ पे वाराणसी के सारनाथ में उन्होंने अपना प्रथम उद्देश्य दिया था। तो इसका जो चित्रण हुआ है, इस घटना का जो चित्रण हुआ है वो चक्र द्वारा हुआ है। इसे धर्म चक्र परिवर्तन कहा गया है। और बुद्ध के जीवन से और अन्य प्रतीक कौन-कौन से हैं, तो ये क्वेश्चन बहुत पूछता है, कभी-कभी पीसीएस के एग्जाम तक पूछता है। तो जन्म का प्रतीक इनके क्या है? कमल एवं साण है। ज्ञान का प्रतीक क्या है? पीपल, बोधि वृक्ष, जिसके नीचे इन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। मृत्यु का स्तूप है। गृह त्याग का घोड़ा है इनका प्रतीक, और निर्वाण का पद चिन्ह है। ये क्वेश्चन आपको याद होने चाहिए। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन भी गौतम बुद्ध से ही संबंधित है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, इसकी पुष्टि किसके अभिलेख से होती है? कोई न कोई अभिलेख लिखा जाता है तो किस अभिलेख से होती है? तो अशोक के अभिलेख से इसकी पुष्टि होती है। तो यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन को ध्यान देंगे तो एक्सप्लेनेशन में क्या है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, इसकी पुष्टि अशोक के लुम्बिनी अभिलेख से होती है। अब ये आपका लुम्बिनी अभिलेख एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि लुम्बिनी अभिलेख किससे संबंधित है। तो आप यहाँ पे गौतम बुद्ध का ऑप्शन अगर देता है तो गौतम बुद्ध भी लगा सकते हैं। अब लुम्बिनी वर्तमान में नेपाल के कपिलवस्तु में स्थित है। सम्राट अशोक के लगभग 40 अभिलेख प्राप्त हुए हैं। इसके बारे में और डिटेलिंग में बात करते हैं तो ये अभिलेख बौद्ध धर्म के अस्तित्व के सबसे प्राचीन प्रमाणों में से हैं। अशोक महान वो क्या था? वो बौद्ध धर्म को मानता था और उसने क्या किया था? उसने बहुत ज़्यादा प्रचार करवाया था किस धर्म का? बौद्ध धर्म का। अशोक के ब्राह्मी लिपि में लिखे गए अभिलेखों को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो ब्राह्मी अभिलेख हैं उन्हें सबसे प्रथम किसने पढ़ा था? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था।
देखिए, जो आपके एक्सप्लेनेशंस होते हैं उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस छुपे होते हैं, बहुत सारे आंसर्स भी छुपे होते हैं, तो उसमें भी आपको पढ़ना चाहिए ताकि आपको क्लियरिटी पूरे आपके क्वेश्चंस की रहे। चलिए तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल प्राज्ञ ऐतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर है भीमबेटका। अब भीमबेटका के बारे में अगर आप बात करेंगे तो ये प्रसिद्ध ही है किस लिए? प्राज्ञ ऐतिहासिक चित्रकला के लिए। होशंगाबाद और भीमबेटका क्षेत्रों में जो गुफाएं हैं, ठीक है, कंदराओं और गुफाओं में मानव चित्रण के जो प्रमाण हैं वो मानव चित्रण के मिले हैं। अब ये कहाँ पे है? तो ये मध्य प्रदेश प्रांत में स्थित है। किस जिले में है? तो रायसेन जिले में स्थित है। और ये कैसा था? ये एक आवासीय पुरा स्थल है। आवासीय, इसका अर्थ क्या है? जहाँ पे लोग पहले निवास करते थे, क्योंकि पहले ज़माने में भी तो लोग निवास करते रहे होंगे, तो ये कहाँ से आता है? ये पहला आवासीय पुरा स्थल है। तो इसकी खोज किसने की थी? तो इसकी खोज की थी विष्णु श्रीधर ने। अब देखिए अगला क्वेश्चन चौथा हम लोग देख लेते हैं। अब ये चौथा क्वेश्चन जो आया था आपके Tet के एग्ज़ाम में 2018 में, आत्मीय सभा की स्थापना इनमें से किसने की थी? अब आत्मीय सभा की बात है तो राजा राम मोहन राय इसके आंसर हैं। तो अब इसकी डिटेलिंग की बात कर लेते हैं कि 1815 ईस्वी में कलकत्ता में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। अब राजा राम मोहन राय के बारे में अगर आपको पता होगा तो उन्हें भारतीय पुनर्जागरण काल का अग्रदूत भी कहा जाता है। अब इसका अर्थ क्या है कि जैसे आधुनिक भारत का जनक, भारतीय पुनर्जागरण काल का अग्रदूत और आधुनिक भारत का जनक भी कहा जाता है। अब राजा राम मोहन राय ने बहुत सारी मैगजीन्स भी लिखी। अब कुछ एक जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं वो संवाद है, कौमुदनी है, मिरातुल है, अब मिरातुल अखबार है, ठीक है, बंगदूत जैसे पत्रों का संपादन भी किया था इन्होंने। और इन्होंने सबसे बड़ी चीज़ जो की थी 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना भी इन्हीं के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? राजा राम मोहन राय। और सती प्रथा को अगर ख़त्म करने की बात की गई है तो राजा राम मोहन राय ने ही की है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको इस एक क्वेश्चन से मिल गए।
चलिए अगला देख लेते हैं। अब यहाँ पे बात हो रही है पांचवें क्वेश्चन की। तो पांचवा ये क्वेश्चन बता रहा है किसके वायसराय काल के में भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई थी। अब देखिए यहाँ पे एक घटना है जिसके कारण ये आपका स्थानांतरण हुआ था, पर इसका आंसर आ जाता है लॉर्ड हार्डिंग सेकंड। अब लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के काल में ये तो वायसराय हैं जिसमें क्या हुई थी, कलकत्ता राजधानी थी, अब वहाँ से चेंज होके दिल्ली हो गई। पर ये क्यों हुई थी, इसके पीछे का कुछ कारण है। तो अगर आपने बंगाल विभाजन का नाम सुना हो, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी तो बंगाल विभाजन का नाम सुना होगा, 1905, 1906, ये आपका बंगाल विभाजन का काल था। क्यों बंगाल विभाजन हुआ था? तो बंगाल विभाजन में क्या हुआ था कि बंगाल को कई टुकड़ों में तोड़ दिया गया था। बंगाल बहुत बड़ा था और उसको कई टुकड़ों में तोड़ दिया गया था। क्यों तोड़ा गया था? क्योंकि बंगाल में बहुत ज़्यादा विद्रोह होते थे। तो पहले अंग्रेजों की राजधानी कहाँ थी? बंगाल थी। वहाँ विद्रोह बहुत ज़्यादा होते थे, पढ़े लिखे लोग थे तो विद्रोह ज़्यादा कर देते थे। तो अंग्रेज़ों को लगा कि बंगाल का विभाजन हो जाना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया, बंगाल को विभाजित किया। अब उसके लिए पूरा देश एक हो गया। तो बाद में इन्होंने बंगाल का विभाजन स्थगित तो किया, पर उसमें क्या किया, उसमें उड़ीसा बना दिया, बिहार बना दिया, कई उन्होंने स्टेट बना दिए और क्या किया, वहाँ से राजधानी उठाकर यहाँ कर दी। तो आपने बंगाल स्वदेशी आंदोलन का अगर नाम सुना होगा तो स्वदेशी आंदोलन जो है आपका इसी बंगाल विभाजन से संबंधित है आपका स्वदेशी आंदोलन। और इसी के कारण क्या हुआ था, आपके जो राजधानी थी वो दिल्ली स्थानांतरित कर दी गई थी। इसमें एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है कि क्या स्वदेशी आंदोलन अगर आता है कि स्वदेशी आंदोलन कब हुआ था, तो आप लगा देंगे 1905। चलिए ये तो ठीक है। क्या गांधी भी स्वदेशी आंदोलन में सम्मिलित थे? तो कभी नहीं, गांधी इस स्वदेशी आंदोलन में कभी नहीं सम्मिलित थे। गांधी का जो सीन सिनेरियो आता है वो हमेशा 1917 से आएगा, जब हम लोग किसकी बात करेंगे, जब हम लोग चंपारण की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ आप जब चंपारण की बात करेंगे उस समय से गांधी का नाम आता है। आइए, तो लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के काल में भारत की राजधानी सन 1912 में ईस्वी में कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित हुई। इस समय में 1911 में ब्रिटेन के राजा जार पंचम भारत आए। 12 दिसंबर 1911 में दिल्ली में एक भव्य दरबार का आयोजन हुआ था। यहाँ देखिए, बंगाल विभाजन को रद्द करने व भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की घोषणा की गई थी। और इसी समय एक गाना भी गाया गया था, जनगण मन अधिनायक। और ये आपका क्या है, ये आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन जो है आपका है, इसमें से किस मुगल सम्राट ने राजा राम मोहन राय को अपने दूत के रूप में लंदन भेजा था? अब यहाँ पे अगर आपको याद होगा तो अकबर द्वितीय नामक जो मुगल सम्राट थे वो 1830 ईस्वी में राजगद्दी पे बैठे हुए थे। तो अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को अपना दूत बनाकर, क्योंकि अंग्रेजों से पेंशन मिल रही थी किसको, आपके अकबर द्वितीय को। तो जब अंग्रेजों से पेंशन मिल रही थी तो अब उसमें कुछ कमी हो रही थी, कभी कुछ ज़्यादा हो रहा था, तो इसके लिए इन्होंने किसको भेजा था, राजा राम मोहन राय को पेंशन व भत्ते के लिए लंदन भेजा था। अब अकबर द्वितीय ने राजा राम मोहन राय को, देखिए राम मोहन राय पहले नाम था इनका, बाद में इनको कौन सी उपाधि दी गई, इनको अकबर द्वितीय ने ही राजा की उपाधि दे दी, इसलिए अब इनका पूरा नाम क्या दिया जाता है, राजा राम मोहन राय। तो ये राजा की उपाधि भी इन्हें किससे, किसने दी थी, अकबर द्वितीय ने दी थी। अगला क्वेश्चन है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित हुआ था? तो ये हुआ था 1856 में पारित। आपने देखा होगा कि अठारह सौ सत्तावन की घटना है, आपके इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटना है, पहली आपकी स्वतंत्रता की क्रांति है। तो उसके पहले आप ये देख रहे हैं 1856, तो 1856 में जब ये घटना हो रही है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित हो रहा है, तो ये भी एक कारण था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होने का। अगर आप इतिहास पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कई कारणों से हुई थी। मंगल पांडे जी ने की थी, ब्राउन बेस जो आपकी इनफील्ड राइफल थी उसके स्थान पे जो दूसरी कारतूस आ रही थी, ये सारी चीज़ें नई नई तो थी ही, पर पीछे बहुत सारे कारण थे, तो उसमें एक कारण ये भी था। तो चलिए इसकी डिटेलिंग की बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या है। तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 को पारित किया गया। इसका जो श्रेय था ईश्वर चंद्र विद्यासागर को जाता है और गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग द्वारा इसे पारित किया गया, जिसमें विधवा विवाह को मान्यता दी गई और उससे उत्पन्न पुत्र को भी वैध घोषित किया गया। उसके पहले क्या होता था, विधवा लोग, जब आपने देखा होगा सती प्रथा 1828 में सती प्रथा की बात की गई कि 1828 में सती प्रथा बैन की जाए। अब वहाँ पे क्या हुआ, जब सती प्रथा बैन हुई तो अब कोई सती नहीं हो सकता था, क्योंकि अंग्रेजों ने कानून लगा दिया, अब कोई सती नहीं हो सकता। तो जब सती नहीं होगा तो विधवा की संख्या, अब विधवा की क्या होगी, संख्या बढ़ने लगेगी। और जब बढ़ेगी तो यहाँ पे कोई एक और ऐसा एक्ट पारित होना चाहिए कि जो विधवा को क्या करे, दोबारा शादी करने की अनुमति दे। तो इसी कारण ये भी आपका 1856 में पारित हुआ। अब तो इसे क्या किया गया, अब जो पुत्र होगा वो भी वैध होगा। वर्ष अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में ब्रह्मा मैरिज एक्ट या native marriage act governor general Northbrook के समय पारित किया गया, जिसका उद्देश्य अंतरजातीय विवाह तथा विधवा विवाह को विधिक मान्यता प्रदान करना था। ये देख रहे हैं, ये और एक है जो अंतरजातीय विवाह कि कोई दूसरे जाति में भी विवाह कर लेगा तो वो भी मान्य होगा, और विधवा विवाह कोई करता है तो वो भी मान्य होगा। ये अलग-अलग एक्ट आके आपको यहाँ पे देते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना के समय भारत का शासक कौन था? 31 दिसंबर 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी बन रही है और अकबर जी कब तक है? 1605 तक तो अकबर ही शासन कर रहे हैं। तो यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी के स्थापना के समय भारत का शासक कौन होगा? अकबर होगा। ठीक, तो ये देखिए, अब यहाँ पे इसका हम लोग वो देख लेते हैं, आंसर देख लेते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी के स्थापना के समय भारत का शासक अकबर था, जो सोलह पंद्रह सौ छप्पन से लेकर सोलह सौ पाँच तक था। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में महारानी एलिजाबेथ प्रथम के एक घोषणा पत्र द्वारा हुई थी। यह लंदन के व्यापारियों की एक कंपनी थी और इसका प्रमुख उद्देश्य धन अर्जन करना था। अब ये जो 1600 में ये ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, इससे शक्तियाँ कब छीन ली गईं? तो अट्ठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था तो जिनसे शक्तियाँ छीन के अब पूरी की पूरी शक्ति किसके हाथ में चली गई? क्राउन के हाथ में चली गई थी। तो ये अठारह सौ सत्तावन तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने राज किया है, उसके बाद क्राउन ने राज किया है। ये आपको पता होना चाहिए, हिस्ट्री का क्वेश्चन है। अब नौवां क्वेश्चन देख लेते हैं। एक निजामुद्दीन औलिया इनमें से किस सूफी संत के शिष्य थे? तो बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर इनके ये शिष्य थे। ये आप पढ़ सकते हैं कि बाबा फरीद उच्च कोटि के पंजाबी सूफी संत थे और सिख गुरुओं की रचनाओं को गुरु ग्रंथ साहिब में स्थान भी मिला था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दसवां क्वेश्चन है आपका कि इन बादशाह में से कलंदर नाम में कौन विख्यात है? तो बाबर को कलंदर की उपाधि दी गई थी। अब क्यों दी गई थी ये भी आपको पता होना चाहिए कि इनको बाबर को कलंदर के नाम से विख्यात इसलिए किया गया था कि इन्होंने क्या किया था, चांदी के सिक्के बंटवाए थे, इसीलिए इनको कलंदर की उपाधि दे दी गई थी। अब बाबर मुगल वंश का संस्थापक था। बाबर ने पद पादशाही की स्थापना की जिसके तहत शासक को बादशाह कहा जाता था। अब बाबर के चार पुत्र भी थे।
हुमायूं, कामरान, अस्करी और हिंदाल। तो आपको ही पता है कि बाबर के बाद हुमायूं ही गद्दी पर बैठा। अब आगे चलते हैं तो बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया। बाबर का भारत के विरुद्ध प्रथम अभियान 1519 ईस्वी में यूसुफ जाई कबीलों के विरुद्ध हुआ था और पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ था, प्रथम युद्ध सन 1526 ईस्वी में हुआ था और बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ। जीता कौन? बाबर जीता। और इस युद्ध में बाबर ने तुलगाम नीति को एवं तोपखाने का प्रयोग किया था, जिसके कारण बाबर इस युद्ध को जीत गया था। ग्यारहवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में 2011 की जनगणना में जनसंख्या का ह्रास अभिलिखित हुआ है? तो यहाँ पे जो आंसर है वो नागालैंड है। आगे देख लेते हैं नागालैंड के बारे में, पूरी डिटेलिंग चेक कर लेते हैं। तो आइए देख लेते हैं नागालैंड के बारे में। तो देखिए 2011 की जनगणना चल रही है क्या? 2023 चल रही है। तो आपकी जो ये जनगणना है, ये जनगणना ही अभी तब तक काम आने वाली है जब तक आपका नया जनगणना नहीं हो जाती। अब ये नया जनगणना होने तक, होने तक क्या होने वाला है पता नहीं, पर पुराने अभी भी आपकी यही चल रही हैं। तो जो नागालैंड राज्य है 2011 में जनसंख्या का वहाँ पे ह्रास हुआ था। अब जब जो जनगणना के बारे है बारे में बात हो रही है तो 2011 में ये दो चरणों में पूरा किया गया था और इसके जो आयुक्त थे वो सी चंद्रमौली थे, ये आपको याद रखना चाहिए। अब 2011 की जो जनगणना थी वो देश की कौवें नंबर की जनगणना थी, तो पंद्रहवीं राष्ट्रीय जनगणना थी, ये नंबर आपको याद होना चाहिए। और आने वाली कौन सी कौथी होगी वो सोलहवीं होगी, ये भी क्लियर है। अब कुछ महत्वपूर्ण पहलू हैं जो आपको याद होना चाहिए, जैसे कि जो आपका जन घनत्व है वो तीन सौ बयासी था भारत का, और क्या लिंगानुपात भी बढ़ा है तो दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जनगणना में सर्वाधिक लिंगानुपात 2011 में रहा। क्या महिलाओं की साक्षरता दर बढ़ी है? तो 2011 में महिलाओं की साक्षरता दर पुरुषों की तुलना में ज़्यादा हुई थी। इसका अर्थ यह है कि महिलाओं में सशक्तिकरण बढ़ रहा है। साथ ही साथ अब यहाँ पे जो जन जो जनसंख्या घनत्व है वो अवरोही क्रम में क्या हुआ, बिहार, पश्चिम बंगाल और केरल में हो गया। साथ ही साथ जो सर्वाधिक महिला साक्षरता दर है वो कहाँ पे थी, तो वो केरल में थी और अभी भी केरल में ही होगी जब मेरे ख्याल से होगा अगला। तो अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हैदराबाद किस नदी पर स्थित है? तो हैदराबाद के बारे में अगर हम लोग बात करें तो हैदराबाद मूसी नदी पर स्थित है। हैदराबाद के बारे में डिटेलिंग अगर हम लोग बात करें तो देखिए, इसका मेन जो आपको क्वेश्चन पूछने वाला है वो है कि निज़ाम का शहर भी इसे बोला जाता है या फिर मोतियों का शहर भी बोला जाता है, और हैदराबाद और सिकंदराबाद जुड़वा शहर है। ये मेन क्वेश्चन आपको पूछने वाला है, बाकी ये तो सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए, आपके सामने रखी हुई हैं। अगला देख लेते हैं। अगला पूछ रहा है कि कोयला एक उदाहरण है, तो कोयला किस शैल का उदाहरण है? तो अवसादी शैल का उदाहरण है, ऑप्शन बी आपका सही हो जाता है। अब अवसादी चट्टानें जो होती हैं उसका कुछ आपको जो विशेषता होती है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहली विशेषता बता रहा है कि अवसादी चट्टानें परतदार होती हैं। अब क्यों? जब कोई चीज़ जलती है तो उसकी एक परत बन गई, फिर दोबारा जली, फिर एक परत बन गई, फिर दोबारा जली, फिर एक परत बन गई, ऐसे करके ये परत दर परत बनती चली जा रही है। तो जो अवसादी चट्टानें होंगी वो क्या होंगी? परत दर परत होंगी। अब अवसादी चट्टानों में जीवाश्म पाया जाता है। अब जब एक परत बन गई, फिर दूसरी परत पे कुछ न कुछ जीवाणु, जब तक दूसरी परत जमेगी तब तक कुछ न कुछ जीवाणु आके इस पे बैठ जाएंगे। तो यहाँ पे क्या जीवाश्म पाया जाता है। अभी यही आग्नेय शैल होता तो वहाँ जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, पर अवसादी में जीवाश्म पाए जाते हैं। अवसादी चट्टानों में खनिज तेल पाया जाता है, क्योंकि आपके बारे में ये पता होगा कि ये अगर कोई परत जमी, उसमें ढेर सारे पेड़ गिर गए या कुछ गिर गया, इसके बाद फिर दूसरी परत जम गई, फिर कुछ और चीज़ें आ गई, फिर तीसरी परत जम गई, तो यहाँ पे क्या होगा, यही सब कई हज़ारों करोड़ों साल से दबे दबे ये किस में कन्वर्ट हो गए, ये आपके तेल में कन्वर्ट हो गए, हीरे में कन्वर्ट हो गए, बहुत सारी चीज़ों में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये क्या है, तो अवसादी चट्टानों में खनिज तेल पाया जाता है। अब एंथ्रेसाइट कोयला में 90% से ज़्यादा कार्बन होता है। ये आपको अवसादी चट्टानों का कुछ विशेष उदाहरण है। और इन चट्टानों में लौह अयस्क, फास्फेट, कोयला, पीट, बालू का पत्थर एवं सीमेंट बनाने की चट्टानें पाई जाती हैं। ये कुछ और आपका एग्जाम्पल हो गया। अब देखिए, जो आपका ये क्वेश्चन है कि वे दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं। अब मैंने ज्योग्राफी का जो आपको एमसीक्यू सॉल्व कराया था, उसमें अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो देख लीजिएगा, उसमें मैंने ये क्वेश्चन आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था। और ये आपके एनसीईआरटी का कक्षा सिक्स का, मतलब क्लास सिक्स का ये आपका क्वेश्चन है जो मैंने सॉल्व कराया था। तो अगर आपने देखा होगा तो अच्छा है, नहीं देखा होगा तो आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं उसको। तो ये देखिए, वे दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं, तो यहाँ पे बहुत सिंपल सा आंसर है बुध और शुक्र, क्योंकि ये सौर मंडल के सबसे छोटे भैया लोग हैं।
और छोटे भैया लोगों की इतनी आसानी से शादी नहीं होती, बेचारे पड़े रह जाते हैं। बड़े भैया कौन हो गए? बृहस्पति हो गए, शनि हो गए, उन लोगों की शादियां हो गई, उनके ढेर सारे बच्चे बगल बगल टहल रहे हैं। पर ये दोनों बेचारे क्या हैं, अभी भी शादीशुदा नहीं है। तो बुध और शुक्र ग्रह जो है आपके, उनके उपग्रह अभी नहीं है और ना ही मेरे ख्याल से भविष्य तक में होंगे। चलिए इनकी डिटेलिंग कुछ देख लेते हैं। तो बुध सौर मंडल के आठ ग्रह में सबसे छोटा और सूर्य के निकटतम है, ये भी आपको डिटेलिंग मैंने बताई थी। शुक्र सूर्य से दूसरा निकटतम ग्रह है, ये भी मैंने आपको बताया था। यह पृथ्वी का सबसे निकटतम, सबसे चमकीला एवं गर्म ग्रह है। आपको शुक्र के बारे में ये पता होना चाहिए कि पृथ्वी की जुड़वा बहन भी है और इसको हम लोग कहते क्या हैं, इसे सांझ का तारा, भोर का तारा, ये सब तो कहा ही जाता है शुक्र को। अन्य ग्रहों के विपरीतार्थ ये दक्षिणावर्त क्लॉकवाइज चक्रण करता है, ये उल्टा घूमता है। जो ये शुक्र है ये उल्टा घूमता है। इसमें सूरज हमेशा कहाँ से उगता है? पश्चिम से उगेगा। ओके, आपको ये डिटेलिंग पता होनी चाहिए। इसे पृथ्वी की भागनी ग्रह कहते हैं, इसका मतलब जुड़वा बहन कहते हैं। यह घनत्व, आकार एवं व्यास में पृथ्वी के समान ही है। आगे चलिए दूसरे क्वेश्चन पे डिटेलिंग में बात कर लेते हैं। अब बात हो रही है इसकी, लक्षद्वीप द्वीप समूह में स्थित है, कहाँ स्थित है? तो जिस समय आप अपने भारत का नक्शा देखेंगे, तो मैं चलिए नक्शा बनाने की कोशिश करता हूँ। उतना अच्छा आर्ट तो नहीं दिख रहा है मेरा, पर फिर भी थोड़ा बहुत तो बना ही दूंगा। ये ये चलिए गुजरात बना दिया, ये चलिए ठीक है, देख लीजिएगा नक्शा बहुत ज़्यादा अच्छा तो नहीं है। अब ये देखिए लक्षद्वीप की बात हो रही है, तो आप ये देखेंगे कि ये बंगाल की खाड़ी है, इधर बंगाली खाड़ी होती है और इधर क्या होता है, अरब सागर होता है, और नीचे हिंद महासागर पूरा का पूरा आपके पास पड़ा ही हुआ है। तो बंगाल की खाड़ी में कौन सा है? तो बंगाल की खाड़ी में अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह है, और यहाँ आपका छोटा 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 लक्षद्वीप है। तो लक्षद्वीप किधर है? इस साइड है, और इस साइड कौन सा सागर है? अरब सागर है। ये जो है आपका बॉम्बे में किस साइड में पड़ता है? अरब सागर में पड़ता है। तो लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। ये मेरे ख्याल से आपको क्लियर हुआ होगा। लक्षद्वीप का निर्माण प्रवाल संचरण से हुआ है। प्रवाल भित्तियां जो होती हैं उनसे मिलके इसका निर्माण हुआ है। इसमें 36 द्वीप हैं, जिनमें केवल 11 द्वीपों पर मानवीय आवास पाया जाता है। इसका सबसे बड़ा द्वीप एट्रोत द्वीप है, एट्रोत।
लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय करवत्ती है, क्योंकि ये एक आपका संघ राज्य क्षेत्र का विषय वस्तु है, तो यहाँ पे जो इसका प्रशासनिक क्षेत्र है वो कवरत्ती है। इसकी राजधानी भी आप कह सकते हैं इसको। अब तो चलिए देख लेते हैं सोलहवां क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को विश्व का फलोद्यान कहा जाता है? तो अब बताइए, भूमध्य से सागरीय क्षेत्र, भूमध्य रेखीय क्षेत्र, सवाना क्षेत्र या टुंडा क्षेत्र? भूमध्य सागरीय क्षेत्र। अब ये आंसर क्यों है इसका ऐसा, चलिए इस पे हम लोग डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं कि क्यों इसका आंसर है। क्योंकि वहाँ पे जो क्लाइमेट है वो किस तरीके से है, आपने भूमध्य सागर देखा होगा तो उसका क्लाइमेट किस तरीके से है कि पश्चिम की तरफ से ये सागर एक बेहद सक्रिय खाड़ी से अटलांटिक महासागर से जुड़ा हुआ है, जिसे जिब्राल्टर की खाड़ी कहा जाता है। आप अगर ज्योग्राफी वाले सर का वीडियो देख रहे होंगे तो उन्होंने ये सारे खाड़ियों को क्लियर किया होगा। अब भूमध्य सागर से 21 देशों की देशों की तट रेखाएं मिलती हैं। वहाँ पे क्या है, छोटे छोटे, अब ये भूमध्य सागर है, अब छोटे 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 सारे देश यहाँ से लगे हुए हैं। अब ये भूमध्य सागर है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है, 21 देशों की तट रेखाएं भूमध्य सागर से मिलती हैं। विशिष्ट मौसमी दशाओं के कारण यह रसदार फलों का उत्पादन यहाँ पे होता है और इसीलिए आपको सबसे रसीले फल कहाँ मिलते हैं, यूरोप यूरोप के मार्केट में आपको बहुत रसीले फल देखने को मिलेंगे। क्यों? क्योंकि वो सब यहीं से आते हैं। चलिए अगला देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किसे संसार की छत कहा जाता है? आपने ये क्वेश्चन ज़रूर सुना होगा कि पामीर का पठार संसार की छत कहा जाता है, तो इसमें बहुत ज़्यादा मैं एक्सप्लेन करूंगा नहीं, फिर भी पामीर को संसार की छत कहते हैं। पामीर मध्य एशिया में स्थित पठार और पर्वत श्रृंखला है। यहाँ उगने वाले जंगली प्याज के नाम पर इन्हें प्याजी पर्वत भी कहा जाता है। पामीर का शाब्दिक अर्थ पर्वत शीर्ष में स्थित घाटी है। फारसी भाषा में इसे बामे दुनिया कहते हैं। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, और अगला क्वेश्चन जो आपका अठारहवां है कि निम्नलिखित में से कौन सा संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो मरुस्थल में जब भी आप बात करेंगे तो मरुस्थल मतलब क्या? मरुस्थल जहाँ पे जाके कोई मर जाए, ऐसा स्थल जहाँ लोग मर जाएं। तो मरेगा कहाँ पे? जहाँ पे जल नहीं होगा। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ सीधा है रेगिस्तान।
और रेगिस्तान सबसे बड़ा कौन सा है? तो सबसे बड़ा रेगिस्तान आपका सहारा है। तो अगर ये पूछ दे कि सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है तो सहारा है। क्लियर है मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको। तो संसार का सबसे गर्म मरुस्थल सहारा है। और सहारा कहाँ पे है? तो सहारा आप जब भी बात करेंगे तो ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पड़ता है। सहारा शब्द अरबी शब्द से लिया गया, जिसका अर्थ होता है मरुस्थल या रेगिस्तान। यह 11 देशों में फैला है और विश्व की सबसे बड़ी नदी नील नदी इसके पूर्वी भाग से गुजरती है, क्योंकि अफ्रीका में ही नील नदी है। ये अफ्रीका है, मान लीजिए ये अफ्रीका है, यहाँ से नील नदी यहाँ से निकलती है और ये पूरा का पूरा पार्ट जो है आपका सहारा का पार्ट है। अब यहाँ पे कालाहारी की अगर बात करेंगे तो कालाहारी यहाँ पे पाया जाता है, तो इसलिए थोड़ा सा थार आपके इंडिया में पाया जाता है। तो ये आपको सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। चलिए उन्नीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं और बीसवां देख लेते हैं। चलिए इक्कीस क्वेश्चन भी देख लेंगे हम लोग। तो देखिए अब उन्नीसवां क्वेश्चन, पाकल दुल पन बिजली परियोजना कहाँ स्थित है? तो इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, जम्मू कश्मीर में है, आपको याद होनी चाहिए। और ये क्योंकि ये पुराना करंट का क्वेश्चन है तो आपको बस इतना ही पता होना चाहिए जम्मू कश्मीर है, बाकी इसके बारे में कोई बहुत ज़्यादा कोई पूछेगा नहीं। फिर भी ये कहाँ पे परियोजना किश्तवाड़ ज़िले में है, इतनी आपको याद होगा तो भी चलेगा, क्योंकि करंट का ये क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी रोपण फसल नहीं है? तो इसका आंसर है गेहूँ। बात कर लेते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की। तो गेहूँ एक रोपण फसल नहीं है। रोपण कृषि वाणिज्य कृषि की एक प्रकार है, जहाँ चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला, कपास एवं एकल फसल उगाई जाती है। ऐसी फसल जिन्हें एक बार रोपण कर देने पर ये लंबे समय तक उपज देती रहती हैं, ऐसे को रोपण फसल कहते हैं। ठीक, अब यहाँ पे कॉफ़ी को एक बार लगा दिया, ये काफ़ी लंबे समय तक फल देगी। चाय लगा दिया, लंबे समय तक देगी। रबड़ लगा दिया, लंबे समय तक देगी। पर गेहूँ एक बार आप लगाते हैं और इसके बाद इसकी कटाई कर लेते हैं। चावल एक बार लगाते हैं, फिर कटाई कर लेते हैं। तो ये क्या है? ये एक रोपण फसल गेहूँ नहीं है। आगे अब बात हम लोग करने वाले हैं इक्कीसवें क्वेश्चन की। तो इक्कीसवां क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं जल्दी जल्दी। नाटो का मुख्यालय स्थित है, तो नाटो का मुख्यालय ब्रुसेल्स में स्थित है, जो बेल्जियम में है। नाटो उत्तरी अटलांटिक संघी संगठन है। नाटो की समय चर्चा बहुत हो रही है, फिर भी आपको यह एक सैन्य संगठन है जिसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। इसकी आधिकारिक भाषा अंग्रेजी, फ्रांसीसी है और वर्तमान महासचिव, अब ये देखिए ये वर्तमान महासचिव आप एक बार चेक कर लीजिएगा क्योंकि ये 2018 का है, तो आप एक बार इसको चेक ज़रूर कर लीजिएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। 22, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? तो अगर आप संविधान पढ़ना चाहते हैं तो संविधान की आपकी क्लासेस चल रही हैं, वहाँ पे आप जाके क्लास ले सकते हैं और आप वहाँ पे कुछ क्वेश्चन, कुछ आपके वीडियोस हैं जो आप फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हैं। और अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो उसका फुल कोर्स भी अवेलेबल है, आप वहाँ से आप जाके नीचे वहाँ पे लिंक में डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए हैं और व्हाट्सएप नंबर है, आप वहाँ पे क्वेरी करके इनके कोर्स परचेज़ कर सकते हैं। तो इसका देखिए आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं दी गई हैं, तो 22 भाषाएं दी गई हैं। अब इसके बारे में और डिटेलिंग में बात कर लेते हैं। तो भारतीय संविधान में 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। जिस समय संविधान बन के तैयार हुआ था तो उस समय 14 भाषा थी, पर क्या हुआ, समय बीतता गया और लोगों को लगा कि नहीं और भाषाएं इसमें होनी चाहिए, तो धीरे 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 ऐड होते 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 आज 22 भाषाएं इसमें हैं। तो 1967 में सिंधी को, उन्नीस सौ बानवे में कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया। 2004 में मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो को आठवीं अनुसूची में शामिल कर लिया गया और इस समय टोटल 22 भाषा है आपके संविधान में। तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए मैं यहीं पे रोकूंगा इस वीडियो को और आपसे पूछूंगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और अगर आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए होंगी कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए, क्योंकि मेहनत लगती है। तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो मैं और वीडियो आपके लिए बनाऊंगा। और साथ ही साथ हमारे कुछ पेड कोर्सेज चल रहे हैं, अगर आपको वो कोर्सेज लेने हैं तो आप जाके वीडियो को देख सकते हैं, पसंद आए तो आप उनको परचेज़ भी कर सकते हैं। तो चलिए, आपका दिन शुभ हो और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।